अगर हाँ तो फटाफट कमेंट करके बताइए। तेरे गिरने में हार नहीं, तू इंसान है, अवतार नहीं। तेरे गिरने में हार नहीं, क्योंकि तू इंसान है, अवतार नहीं। गिर उठ और फिर भाग, क्योंकि जीत संक्षिप्त है, इसका कोई सार नहीं। इनके दूसरे भाई के बारे में बात करने वाले हैं। आप समझ रहे हो ना, ये दो भाई हैं, कैसे हैं अभी देखिए मैं बताता हूँ, क्लास को पूरा देखिएगा, मैं बता रहा हूँ। इधर देखिए, आ, एक और भी शब्द कल हम लोगों ने देखा था, वो क्या था? अपवर्त, जिसे मल्टीपल बोलते हैं ना, गुणज। देखिए साथियों, आप लोग नॉर्मल संख्या से तो परिचित हैं। जैसे अगर मैं आपसे बोलूं कि बताइए अगर थर्टीन का फाइव में मल्टीपल होगा तो आप सभी जानते हो थर्टीन फाइव चा सिक्सटी फाइव, यानी तेरह पचे पैंसठ, यही होता है। सही लिखा हूं गलत है? सही है। लेकिन अगर मैंने कहा कि यक्स वाई का मल्टीपल वाई से कर दीजिए तो आप कहोगे ये कौन सी गणित है, क्योंकि बहुत से लोगों को नहीं पता है। चलिए ठीक है, तो कल हमने कुछ क्वेश्चन भी दिया था आप लोगों को, क्या कोई हमें इसका आंसर बताएगा फटाफट? अनामिका चौधरी, कल मैंने बहुत कुछ बताया था, अब आप थोड़ी सी कोशिश तो करिए। गुला फसा, हर्षिता शर्मा, नेहा गौतम। भाई नेहा नाम के छह लोग हैं, तो अगर मैं एक लोग का नाम बोलूँगा ना तो सब लोग अपना अपना जान लेना। नेहा गुप्ता, नेहा मिश्रा, नेहा वर्मा और तीन हो गए, नेहा तिवारी, नेहा मिश्रा और नेहा सिंह, ऐसे कुछ करके पाँच छः सात लोग हैं। चलिए <clears throat> इसका आंसर सबसे पहले कौन बताया है? आ, भाई रहमान जी ने बताया है और गुला ने भी बता दिया है, कृष्णा कुमार। ठीक है, आइए बात करते हैं इनके बारे में डिटेल में। देखिए, किसी भी चीज़ के बारे में जानने से पहले उसकी तह तक जाना चाहिए, क्योंकि हम इस क्लास को बड़ा बिंदास पढ़ाते हैं, आराम आराम से समझ में सबको आना चाहिए, हम हड़बड़ी में नहीं रहते हैं। ठीक है, जिनको जल्दी थी वो चले गए, तो हमें जल्दी नहीं है। ये लाइव नंबर है वन एट एटीन। आइए देखते हैं। इनको करने से पहले यहाँ पर हम दो चीज़ें समझेंगे। सबसे पहले तो ये चर और अचर, क्योंकि इनको डिटेल में अगर पढ़ना है तो थोड़ा वक्त देना पड़ेगा। ठीक है, वक्त देना पड़ेगा। क्या आप लोग चर और अचर से परिचित हैं?
बाकी अगर आपके किताब के अकॉर्डिंग जल्दी जल्दी पढ़ाएं तो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाए, लेकिन फिर आप सीखोगे या नहीं ये हमारी गारंटी नहीं है। लेकिन अगर हम अपने अकॉर्डिंग पढ़ाएंगे तो आप सीख जाएंगे। देखिए कोई भी जो हम ये लेटर यूज करते हैं ए बी सी डी के, A B C D E F G H I J K L M N O P मतलब जेड तक, ये सभी क्या होते हैं? चर होते हैं, जिन्हें इंग्लिश में वेरिएबल कहा जाता है। क्या कहते हैं इन्हें? वेरिएबल। इनकी संख्या लिमिटेड होती है, 26 होती है टोटल। मतलब वेरिएबल कुल कितने होते हैं? 26 होते हैं। देखिए बच्चों जैसे अगर कोई इसी में किचिर किचिर एक ही बात को करने लगता है ना तो बहुत गुस्सा लगती है। मतलब थोड़ा भी बुद्धि नहीं है क्या? एक ही चीज पेस्ट कॉपी पेस्ट, भाई ब्लॉक करिए इन्हें। जो कॉपी पेस्ट एक ही बात को कर रहा है उन्हें ब्लॉक करिए। अगला देखिए अचर पद। अचर को क्या बोलते हैं? कांस्टेंट। क्या बोलते हैं? कांस्टेंट बोलते हैं। ये मतलब जो गिनती के संख्याएं होती है, जैसे 1 2 3 4, मतलब डॉट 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 कुछ भी अनंत तक, इनकी कोई लिमिट नहीं होती है। ठीक है, इन्हें क्या बोलते हैं? अचर बोलते हैं, जिन्हें इंग्लिश में कांस्टेंट बोलते हैं। इंग्लिश की स्पेलिंग मुझे थोड़ा कम आ रही, कांस्टेंट बोलते हैं। ठीक है, तो ये आप जान गए। अब इसमें हम लोग को एक और चीज समझना है, गुणांक, जिन्हें कोफिशिएंट बोलते हैं इंग्लिश में। ये क्या होता है यहाँ से थोड़ा समझिएगा। एक चीज और भी समझना है, घातांक। घातांक को इंग्लिश में क्या बोलते हैं भाई? इंग्लिश वाले बहुत से हैं, बताइए, लेकिन मैथ की भाषा में बताइएगा। मैथ की भाषा अलग है, इसमें कोई फीलिंग नहीं होती मैथ में, बाकी और लैंग्वेज में तो फीलिंग भी छिपी होती। देखिए यहाँ पे समझिए, तो हम ये समझ गए, ये और ये, क्योंकि जो हम करने वाले हैं अभी उसमें ये सब काम लगेगा। अभी तैयारी कर रहे हैं केवल युद्ध की बस। जैसे मैंने लिखा 4 यक्स और यहाँ पर लिखा 3, थोड़ा सा यहाँ समझिएगा, समझिए यहाँ पर क्या है। अगर भगवान थोड़ा सा भी बुद्धि दिए खोपड़ी में, भूसा नहीं भरा है, तो ये समझना चाहिए कि अगला इंसान अगर कुछ बता रहा है उसे पहले देख लें, थोड़ा अपना दिमाग ठंडा करके रखें, थोड़ा देर में फिर पूछ लें। अब कहोगे डंडा कर दें एक के बार में तो ब्लॉक करने के अलावा दूसरा ऑप्शन तो है नहीं। हाँ, अगर बुद्धि थोड़ी सी भी है रच्ची भर की तो समझना चाहिए। आइए आगे बढ़ें, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, बिल्कुल अब टेंशन ना लीजिएगा।
इसमें अगर हम इसको थोड़ा और एक्सपेंड करें तो यहाँ पे देखना, इसे हम ऐसा कर सकते हैं, बताइए कर सकते हैं कि नहीं? ऐसा कर सकते हैं। क्यों? देखिए ऐसा इसको इसलिए कर सकते हैं क्योंकि जैसे अगर हमने लिखा यहाँ पर आठ, तो आठ को भी तो हम दो गुणा चार लिख सकते हैं कि नहीं? ये क्या इनके गुणनखंड ही तो है, हुए हैं ना, क्या हुए हैं? गुणनखंड हुए हैं ना। तो हम बताने वाले क्या वो देखिएगा, यहाँ पर जो ये गिनती है मतलब अचर पद है और जो चर पद है, ये जो है वो क्या है? गुणांक है। किसका है? ये चर वाले का क्या है? गुणांक है। ठीक है, चर वाले का क्या है? गुणांक है। अगर पूछा जाए कि यक्स का क्यूब का गुणांक क्या है तो फोर है। समझ में आया? एक्स के क्यूब का गुणांक क्या है? फोर है। कोई दिक्कत इसमें, कोई परेशानी, किसी को कोई डाउट नहीं ना? तो ये आप समझ गए। अभी आगे काम लगेगा, याद रखिएगा, आगे कहानी पढ़ते जाओगे एक पॉइंट ना समझ में आएगा, दोबारा बताने वाला नहीं हूं क्योंकि हमसे ज्यादा आगे नहीं बोलेंगे। अब इधर देखिए, ये बताइए कि तीन यक्स और यहाँ पर स्क्वायर, यहाँ पर यक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है? यक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, जल्दी बताइए फटाफट। चलिए देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। नेहा मिश्रा, कृष्णा, भाई कोई उत्तर भी बताएगा? नहीं। अच्छा, एक बटा दो वाई जेड का स्क्वायर, जेड स्क्वायर का गुणांक क्या है? सबसे पहला जवाब मन्नू ने बताया, बहुत अच्छा मन्नू, वेरी गुड। मानवेंद्र सिंह, सतीश, ठीक है। इसमें अगर मैं पूछूं कि सिर्फ जेड स्क्वायर का गुणांक क्या है, जेड स्क्वायर का गुणांक, यहां पर आप लोग थोड़ा बुद्धि लगाइएगा। मन्नू जी गलत है, बिल्कुल गलत हो गया ना। मैंने पूछा सिर्फ जेड स्क्वायर का, तो जेड स्क्वायर को छोड़ के जो भी बच रहा है वो सब इसका गुणांक ही तो है। एक बटा दो वाई होगा, बिल्कुल ठीक है, वन अपान टू वाई। अगर मैं वाई जेड स्क्वायर का गुणांक पूछता तब तो ये वन अपान टू होता, लेकिन मैंने सिर्फ जेड स्क्वायर का पूछा था। क्या हमारी आवाज़ तो नहीं कम आ रही ना? आवाज़ तो पूरा है क्या और तेज कर दें? ठीक है, तो आप ये समझ गए। अच्छा, घातांक क्या है इसमें? इसमें घात क्या है बताइए, जल्दी बताइए, इसमें घात क्या है भाई? देखिए जो ऊपर लगा है वही क्या है, घात है, दो। कितना है? दो। आइए आगे बढ़ते हैं। अब ये सब आप लगभग सीख गए, इससे ज़्यादा इसमें गहराई से जाने की कोई ज़रूरत भी नहीं है। हम्म हाँ, तो इसमें चर और अचर दोनों का सीखना था।
एक मिनट रुकिएगा, देखने दीजिए कुछ चीज़ें। अपवर्त यानी गुणज, ठीक है, इसमें आप इसको सीख गए। अब आइए हम चलते हैं मुख्य पॉइंट पे। आपको पता है जब वेरिएबल्स का हम लोग मल्टीपल करते हैं तो घातें जुड़ जाती हैं। घातें क्या होती हैं, आपस में जुड़ जाती हैं। आइए देखिए, समझिए घातें जुड़ जाती हैं कैसे। आ, जैसे अगर हम तीन का गुणा चार में करें और पाँच करें तो आप सभी इसको बताओ कितना आएगा। पहले हर कोई कर लेगा, कितना आएगा बोलिए फटाफट, कितना आएगा भैया, सबको मालूम है ना। लेकिन अगर यक्स स्क्वायर का मल्टीपल यक्स और ये यक्स ऐसे करते हैं तो ये थोड़ा अलग होता है, बताएंगे। इसको ए, इसको बी, इसको सी मान लीजिए, इसको डी मान लीजिए। देखिए ये सब अलग अलग कैटेगरी के अलग अलग मल्टीपल हैं, बस आपको बिल्कुल ध्यान से समझना है, ठीक है। और जो भी साथी इस सेशन को लाइक नहीं किए उनकी जिम्मेदारी है थोड़ी सी, क्योंकि हम भी पूरी मेहनत कर रहे हैं, बिल्कुल फ्री आप लोग पढ़ रहे हो ना, तो भैया लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर फिर पढ़ना है तो। आगे बढ़ें, चलें, ठीक है। आइए, ये सिंपल सा है, आप सबको पता है, गुणा कर लेते हैं, तीन चौक बारह, बारह पंचे साठ, ठीक है। शिल्पा केसरवानी जी वेरी गुड, साठ आ गया। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होता है, ये दूसरे बिरादरी के लोग हैं, क्योंकि आज करके कट्टर जमाने में आप इससे ज़्यादा समझेंगे। आइए, अभी मैंने घात के बारे में बताया था, घात के बारे में बताया था, तो यहाँ पे कितनी घात है बोलिए, यहाँ पे कितनी घात है? देखिए क्यों न सहाय हो के गणपत सहाय, भैया जिनके कोनो घात नहीं होती है ना, उन पे एक घात मान लिया जाता है, इन पे सब पे हमेशा एक घात मान ली जाती है, ठीक है। इस पे कोई घात से मतलब नहीं होता है, लेकिन जो वेरिएबल होते हैं उन पे घात का मतलब होता है, ठीक है, समझ में आया ना। आइए देखिए अब इसको क्या करेंगे, यहाँ समझिए।
हाँ, मल्टीपल करने पर घातें जुड़ जाती हैं। क्या होता है? मल्टीपल करने पर घातें जुड़ जाती हैं। तो जब हम इनका गुणा करेंगे तो सबसे पहले तो ये चीज़ देखना है कि सभी चर एक समान होना चाहिए। सभी चर क्या होना चाहिए? समान होना चाहिए। और दूसरी बात ये भी देखना है कि उनकी घातें कैसे हैं। तो इसमें चर समान है कि नहीं? इसके पहले तो आपको एक और चीज़ पढ़ना था यार, सजातीय और विजातीय पद भी पढ़ना था, क्योंकि इसमें सब जरूरी है पढ़ाना। आगे की क्लास में फिर हम नहीं पढ़ाएंगे। आइए इसको थोड़ा बता देते हैं, फिर उसमें भी चलेंगे, ठीक है। तो ये यक्स ऐसे ही रहेगा, इसकी घात दो, इसकी घात एक और इसकी घात एक। ये फाइनल में यक्स की घात हो जाएगी चार, यही आंसर हो जाएगा। समझ में आया? इसमें देखिए, इसमें जो भी गुणांक हैं, गुणांक का आपस में गुणा हो जाता है, तो दो का गुणा तीन में होगा तो ये छः हो जाएगा। और जो यक्स का क्यूब है उस पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, वैसे का वैसे ही रहेगा, ठीक है। इसमें भी ऐसे ही होगा, नौ त्रिक सत्ताईस, ये ट्वेंटी सेवन हो गया। और यहाँ पर थोड़ा अलग है, आ, शायद आप लोगों ने नहीं देखा होगा हमारी बेसिक क्लासें, उसमें मैंने बताया था कि देखिए आप लोग कॉलेज में हैं, क्लास में हैं, उसी एज उम्र के हैं। अगर हमारी, मतलब हमारी नहीं मतलब आप लोगों की अगर बात व्यवहार बनती है, सोच पसंद नापसंद एक दूसरे से बैठती है तो दोस्ती हो जाती है, हाँ, मित्रता हो जाती है, फिर प्यार हो जाता है, फिर पता नहीं क्या क्या हो जाता है, आप सभी जानते हैं ना। लेकिन अगर थोड़ा अलग रहे सब कुछ तो हाव भाव कुछ ज़्यादा रहे, एटीट्यूड कुछ ज़्यादा रहे तो तो नहीं बन पाता ना। तो वैसे इसमें क्या होता है, मैंने बताया था, अगर बेसिक आपने पढ़ा होगा, कि जब ये चर समान समान होते हैं तब इनकी घातें जुड़ जाती हैं और ये आपस में एक के पद में रह जाते हैं। लेकिन अगर चर समान नहीं है, एक से अधिक चर हैं, तो उनकी घातें नहीं जुड़ती हैं, वो सब अपना अलग अलग होते हैं। ऐसे समझ लीजिए जैसे किसी घर में अगर दो भाई हैं, उनकी शादी वादी हो गई है, हाँ, नई नबीली दुल्हन आ गई है, तो अक्सर दो चूल्हा जलने लगता है। आप सबको पता है ना, ये कोई बड़ी बात नहीं, भारतीय संस्कृति परंपरा का ये एक भाग है। तो यहाँ पे कुछ ऐसा ही है, क्योंकि ये चर अलग है, ये अलग है, ये दोनों अलग अलग हैं, तो इनका जुड़ेगी नहीं घात। इस पे भी घात एक है, इस पे भी घात एक है, लेकिन ये घात जुड़ेगी नहीं। ये नौ त्रिक सत्ताईस तो हो जाएगा, ये यक्स का स्क्वायर ऐसे ही रहेगा और ये वाई का स्क्वायर भी ऐसे, सॉरी जो भी घात है इसकी ऐसे रहेगी, चाहे एक लगाइए या फिर मत लगाइए।
ठीक है, तो ये हो गया इसका आंसर, समझ में आया। लेकिन इसी की जगह पर थोड़ा सा अगर ऐसे होता, नौ यक्स का स्क्वायर इंटू ये तीन यक्स अगर होता तो ये नौ त्रिक सत्ताईस और ये दो घात और ये एक घात ऐसे जुड़ जाती, तो ये सत्ताईस यक्स का घात तीन हो जाता। समझ में आ रहा है ना? हाँ, छाप लीजिए फटाफट। देखिए जो फालतू कमेंट वाले उन्हें ब्लॉक कर दीजिए। उम्मीद है मुझे कि वो पढ़ने वाले नहीं हैं, क्योंकि इस क्लास में जो पढ़ते हैं वो सीरियस ही होते हैं। हाँ, छोटे बच्चे तो इतना रात में पढ़ते नहीं हैं, इसमें बच्चे नहीं बच्चे वाले पढ़ते हैं। तो जो फालतू बच्चे आ गए उन्हें ब्लॉक करिए। आप कमेंट देख रहे हैं, सो रहे हैं, जागते रहिए जागते रहिए, नहीं तो पानी वानी फेंकना पड़ेगा मुझे। इसको लिख लीजिए, इतना समझ गए आप लोग? समझ गए ना? अच्छा ठीक है, तो अगर समझ गए तो एक क्वेश्चन बताइए, फिर हम थोड़ा सा इसमें और डिटेल में आपको बताएंगे। पूरा गहराई से मैं पढ़ा रहा हूँ। जो पेड वाली क्लास बच्चे लेते हैं तीन सौ रुपया महीना जमा करके, हाँ वैसे तो सात सौ से कम होता नहीं है, कभी कभी हो जाता है, उसमें भी ऐसे ही पढ़ाते हैं हम, तो कहीं दो जगह नहीं पढ़ाते, दो तरह नहीं पढ़ाते हैं, बिल्कुल पूरा दिल से पढ़ाते हैं अभी, ठीक है। लेकिन अगर आप पढ़ेंगे तब ना, पढ़बे न करेंगे तो क्या होगा, कुछ नहीं होने वाला। आइए देखिए, ये बताइए कि उन्नीस यक्स का घात पाँच और यक्स और यक्स का स्क्वायर, इनका मल्टीपल करेंगे तो कितना आएगा? अगर समझ गए तो बताइए, समझ गए तो बताइए। मनीष पांडे जी आपसे निवेदन है कि आप शांत रहिए। हम्म, कितना आएगा, कोई बताएगा आंसर? कुछ ऐसे हैं जो चुप रह नहीं सकते हैं और कुछ ऐसे हैं जो बोल नहीं सकते हैं। हम्म हम्म आ, इसका सबसे पहला जवाब दिया है भाई कृष्णा कुमार ने, नाइनटीन एक्स पावर एट बता रहे हैं ये। कृष्णा कुमार जी, क्या आपका नाम कृष्णा कुमार है, कुछ और है? सतीश गुप्ता बहुत अच्छे, नेहा मिश्रा, ये लोग वो हैं जो टॉप पे हैं, मतलब हंड्रेड लोगों में टॉप पे हैं, बाकी सब लोग हैं वो एवरेज में हैं। देखिए ज़िंदगी में ना दो ही लोग का नाम होता है, एक जो ऊपर से नंबर एक पे आता है, एक जो नीचे से नंबर एक पे आता है, बस बीच वाले एवरेज रह जाते हैं। तो कुछ अच्छा करिए, ऊपर से नंबर एक पे आइए। गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं, ये घातें जुड़ जाएंगी तो पाँच तीन आठ, उन्नीस यक्स का पावर आठ आएगा, बिल्कुल सही है, जिन लोगों ने बताया था उनका करेक्ट जवाब। आइए इतना हो गया, ये सब डन।
आगे बढ़ें अब। तो ये आप लोग समझ रहे हैं अगर तो अच्छी बात है, कुछ और कर लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए, इंटू वाई इंटू एक बटा दो इंटू यक्स वाई, अब बताइए इंटू वन अपान यक्स, इसको पूरा हल करेंगे तो कितना आएगा? इसी में थोड़ा कुछ और चीज़ें बता देते हैं। इसको आप बताइए कितना आएगा, देखते हैं सबसे पहले कौन बता पाता है। अगर जो भी थोड़ा सा भी दिमाग लगाएगा ना कर ले जाएगा। मैं बहुत जल्दी जल्दी बोलता हूँ, कोशिश करता हूँ खुद को रोकने की, और चलता भी बहुत जल्दी जल्दी। हमारे साथ कोई मार्केट नहीं जाता है, कहीं पैदल जाता है तो लौट आता है, बाहर रास्ता से लौट आता है, कहता हम नहीं जाएंगे। देखिए ठीक है, जिनको नहीं पता वो नो लिख के कमेंट करें, एन ओ नो, हम जान जाएंगे कि उनको नहीं पता है, बहुत अच्छे हैं वो, बताते नहीं। लिज्जा नायरा, नीचे नंबर चल रहा है ना, लिज्जा नायरा नंबर चल रहा है, उस पर इंक्वायरी करिए, नहीं तो आप PVR study app download करके जाके ले लीजिए, वहाँ कोई हेल्प नहीं चाहिए अलग से। आठ एक्स का स्क्वायर वाई का स्क्वायर आ रहा मनीष का। आ, मुझे लग रहा है कि मनीष ने ही सबसे पहले बताया भैया। ठीक है, देखते हैं। अक्सर लोगों को नहीं आ रहा है और कोई कोई कह रहा है शायद शायद इतना आएगा। आइए देखते हैं। अक्सर लोग नो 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 बोल रहे हैं, बड़े ईमानदार हैं ये, ये दिल से ईमानदार हैं, बता दे रहे हैं कि मुझे नहीं आ रहा है। कुछ लोग तो ऐसे लागे लगाए उलझाते हैं, बेवकूफ़ बनाते हैं कि उनको आता भी नहीं और वो बोलते भी नहीं मुझे नहीं आता। देखिए यहाँ पर दो तरह के प्राणी हैं, एक चर है एक अचर है। तो हम चर चर को एक तरफ कर लेते हैं, अचर अचर को एक तरफ, वेरिएबल को एक तरफ, कांस्टेंट को एक तरफ। आइए फटाफट, तो फोर मैंने लिख लिया, ये ए बी सी डी वैसे लिख दिया, इसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है। इंटू वन अपान टू, कोई नंबर तो यहाँ और है नहीं, into y into x y into one upon x. तो देखो भैया ये कट जाएगा, दो आएगा, हाँ यहाँ ये एक्स से एक्स कट जाएगा, ऊपर यहाँ पर सिर्फ दो बच रहा है, यहाँ पर ये वाई बच रहा है, यहाँ पर वाई बच रहा है। ए भाई साहब यक्स तो खत्म होगा भाई, हम्म तो सिर्फ वाई बचा है, नहीं नहीं ये बचा है का, ये इंटू था, ये गुणा का चिन्ह था, आप लोग इसको यक्स वाई समझ लिए होंगे, हो सकता है।
क्यों? ये गुणा का चिन्ह था, कुछ लोग कंफ्यूजन रहे होंगे, ये गुणा का चिन्ह है, ये यक्स नहीं था। अगर ये यक्स नहीं था तो इसमें सिर्फ एक का यक्स था जो कि यहाँ से कट गया, तो सिर्फ वाई बचा है, टू बचा और वाई बचा है, और एक वाई और बचा है, एक ये बचा है वाई, ये वाला, एक ये वाला, तो फाइनल में टू वाई का स्क्वायर आएगा। ये आठ वाट कहाँ से आ रहा है इन लोगों का? हाँ, जिसका आठ आ रहा था उसका गलत है भाई। आठ कहाँ से आया? मैंने कुछ गलत करा है का? ये वन अपान टू था, हाफ था तो कट गया, तो टू ही तो बचा, टू वाई का स्क्वायर आएगा। क्यों बताइए, किसी को कुछ कहना है इस पे? सही है ना? ओ साक्षी त्रिपाठी, आपने तो बड़ी लंबी कहानी लिख दिया भाई, ये इतना ही आएगा। चलिए इसको मिटाएं, हो गया। किसी को कोई आपत्ति है तो बताइए इस पे। देखिए इसको आएगा समझ में, इसके पहले थोड़ा सा हमें और पीछे अभी चलने की जरूरत है, थोड़ा और पीछे चलने की जरूरत है। पहले हमें आना चाहिए वो क्या बोलते हैं, आ, सजातीय और विजातीय पद, लाइक और अनलाइक टर्म्स हमें आने चाहिए। तो इसमें से कितने लोग हैं जो लाइक टर्म्स जानते हैं बताइए फटाफट। जितने स्टूडेंट सजातीय पद जानते हैं वो सभी यस लिख के कमेंट करेंगे, और जितने लोग नहीं जानते वो नो लिख के कमेंट करेंगे। जल्दी करें, देखते हैं कितने लोग को पता है। तब तक हम इसको रगड़ पोंछ देते हैं क्योंकि इसकी बड़ी सेवा करनी पड़ती है। एक बार भिगो के मिटाना पड़ता है, फिर रगड़ रगड़ के मिटाना, फिर पोंछना। क्या करें, गरीबी में बोर्ड नहीं आ पा रहा है। ढाई लाख रुपए का बोर्ड आएगा डिजिटल वाला, कोशिश में है, आ जाएगा हो सकता है। चलिए इधर देखिए। हाँ तो बहुत से ऐसे हैं जिनको आता है, बहुत से हैं जिनको नहीं आता है। ये भी इसी का हिस्सा है, ये चैप्टर दस में भी है, तो हम अभी पढ़ा दे रहे हैं तो चैप्टर दस में नहीं पढ़ाएंगे, ठीक है। चैप्टर दस में भी ये है विजातीय पद, अनलाइक टर्म, लाइक टर्म, ठीक है। देखिए इनका मतलब ये है सजातीय, जैसा कि नाम से स्पष्ट है, सजातीय।
मतलब एक ही जाति की। जैसे आपको मालूम है कि हमारे भारत देश में सभ्यता संस्कृति में शादी ब्याह अपने ही जाति में होता है ना, मालूम है ना। और कहीं दूसरे धर्म में कोई कर लिया तो फिर इस देश और समाज की दृष्टि से बहुत बड़ा गुनाह होता है। लेकिन हाँ, नियम और जो कानून है इस देश का, आप किसी से भी किसी भी जाति में किसी भी धर्म में शादी ब्याह कर सकते हैं, ये कानून कहता है, संविधान। ये काहे के लिए बता रहे हैं, क्योंकि इससे संबंधित है। सजातीय मतलब जो एक ही जाति का हो, लेकिन इसमें दो चीज देखा जाता है। सजातीय के लिए यहाँ पर दो चीज देखा जाता है। जैसे समझिएगा दो चीज में क्या क्या। नंबर एक, चर समान होना चाहिए। यहाँ पर देख लीजिए सजातीय के लिए क्या क्या चाहिए, ठीक है। चर समान चाहिए और नंबर दो, घातें समान चाहिए, चाहे समान बोले या बराबर। देखो इसको सामान नहीं लिखे हैं, वस्तु नहीं है, समान मतलब इक्वल, इक्वल, ठीक है। और मोनिका यादव जी, बहुत अच्छी बात है, मैं देर करती नहीं देर हो जाती है, अच्छी बात है। आइए इधर देखिए ये क्या बन गया। सजातीय पद की बात कर रहे थे, चर समान और घाते समान। तो ये बताइए, मैंने लिखा तीन यक्स का स्क्वायर और ये यक्स का स्क्वायर और ये लिखा यक्स का क्यूब, ठीक है। ध्यान से देखिएगा चारों ऑप्शन, चारों ऑप्शन ध्यान से देखिएगा, फिर मुझे बताइएगा। यक्स का फाइव, वाई थ्री और तीन यक्स स्क्वायर। सी वाले में है नौ यक्स का क्यूब, यक्स का क्यूब और आठ यक्स का क्यूब। डी वाले में है एक बटा दो यक्स का क्यूब और तीन यक्स का क्यूब और नौ एक्स का स्क्वायर। क्या इसमें से कोई सजातीय पद है? जल्दी से बोलिए अगर कुछ भी समझ में आए तो। ये चारों ऑप्शन में क्या कोई लाइक टर्म्स है? भाई इतना गंदा गंदा तुम अपना नाम लिखे हो, मैं क्या बताऊं। इनका सिर्फ बात नहीं समझ, इनका नाम मुझे नहीं समझ में आ रहा है। ये पूछ रहे हैं कि आपकी ऑनलाइन क्लास कब कब होती है यूट्यूब पर। तो यूट्यूब पर सुबह आठ बजे, शाम सात बजे, रात नौ बजे, रात दस बजे, ये कुछ फ्री क्लासें हैं जो सार्वजनिक होती हैं। बाकी बहुत सारी क्लासें होती हैं, सब यहाँ नहीं बताते हैं। इसका सबसे पहला जो जवाब दिया है उनका नाम मैं बोलूँगा, उनका नाम है सतीश गुप्ता। आ, सतीश गुप्ता के पहले डॉली ने बताया था, बहुत अच्छा, वेरी गुड। डॉली ने सी बताया था, सजातीय है, और मुझे लगता है कि इन्होंने सबसे पहले बताया था।
तो हम इससे ये मान के चलें कि आप लोगों को सजातीय पद आता है। हम्म, लेकिन इस क्लास में बैठा हुआ सबसे कमजोर छात्र जो है उसको भी आना चाहिए, हमारी ये कोशिश है, है ना। तो फिर हमें बताना तो पड़ेगा ही थोड़ा बहुत। आइए फिर इधर देखते हैं, सी नंबर ऑप्शन सही है, सी नंबर ऑप्शन सही है, ठीक है। तो हाँ, सही क्यों है इस पे भी डिस्कस कर लेते हैं, सही क्यों है। देखिए यहाँ पर यक्स की घात, पहले तो चर समान होना चाहिए, कंडीशन दो है, चर समान चाहिए, घातें समान चाहिए। यहाँ पर चर समान है या नहीं, बोलिए हाँ या नहीं, सभी बोलिए हाँ या नहीं। भाइयों और बहनों, चर समान है कि नहीं? अब मैं, मुझे ऐसा तो एक्टिंग आती नहीं है। वो देखो बैटरी लो हो गई, एक मिनट, मैंने ऐसी बात ही बोल दिया कि मेरा काम खराब हो गया। जाना नहीं कोई, इधर देखिए। हाँ, तो इसमें चर समान है लेकिन घातें समान नहीं है। पहला ये खरा उतर रहा है, दूसरा में घातें समान होनी चाहिए, घातें समान नहीं है क्योंकि यहाँ पे तीन घात है, यहाँ पे दो दो है, इसलिए पहला सही नहीं है। पहला क्या है, ये विजातीय है, ये सजातीय नहीं है। दूसरे पे आ जाइए इधर साइड में, यक्स का पावर फाइव, वाई का पावर थ्री और तीन यक्स का स्क्वायर, क्या इसमें सजा चर समान है, घातें समान है? नहीं ना। जितेंद्र जी माफ़ी चाहते हैं, अभी हमारे टीम के मेंबर जो हैं वो छुट्टी पे चल रहे हैं चौदह तारीख से, हो सकता है कल से सब ज्वाइन करेंगे। तो व्हाट्सएप का रिप्लाई पिछले एक सप्ताह से नहीं हुआ है किसी का भी, व्हाट्सएप रिप्लाई पिछले एक सप्ताह से किसी का नहीं हुआ, सभी नंबर पे हज़ारों मैसेज आए हैं, सब रिप्लाई करे जाएंगे। आप थोड़ा धैर्य बना के रखिए, धैर्य बना के रखिए व्हाट्सएप वाले। आइए, तो इसमें चर समान भी नहीं है दूसरे में, घातें तो समान वैसे भी नहीं है, इसमें पांच घात है, इसमें तीन है, इसमें दो। इसमें देखिए, हाँ एक चीज और है, यहाँ पर कभी भी जो गुणांक होता है उससे कोई मतलब नहीं होता। जैसे इसके पहले जो गिनती दी गई है उस गिनती से कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है, इस गिनती से कोई मतलब नहीं होता है। तो यहाँ पे नौ है, यहाँ पर आठ है, इससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे चर यक्स है, यहाँ पे यक्स है, यहाँ पे यक्स है, ठीक है। घात यहाँ पे तीन है, यहाँ पे तीन है, यहाँ पे तीन है, ठीक है। ये सभी चीज़ों में खरा उतर रहा है, ये क्या है, सजातीय है।
समझ में आया? इसमें देखिए गिनती से कोई मतलब है नहीं जो आगे लगी है, इसमें यक्स है, इसमें भी यक्स है, इसमें भी यक्स है, लेकिन यक्स यक्स तो है, प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे घात दो है। समझ में आया ना, इसलिए सजातीय नहीं है। देखिए जो डाउट वाले हैं उनको एक बात बता दें कि जो छात्र PVR Study की प्रीमियम कोर्स ज्वाइन किए हैं, डाउट सिर्फ उन्हीं को बताया जा सकता है, क्योंकि हमारे यहाँ यूट्यूब पे तीन लाख पच्चीस हज़ार बच्चे हैं, तो हम सबको डाउट नहीं बता सकते, माफ़ी चाहते हैं। सिर्फ यूट्यूब पे देखिए, अगर डाउट पूछना है तो आप प्रीमियम कोर्स ज्वाइन करिए, और अगर आपने ज्वाइन कर लिया है फिर भी किसी कारणवश आपको मुसीबत आ रही है तो आपको एक अलग नंबर दिया जाता है, ठीक है, एक प्रकार से समझिए कि हमारा पर्सनल नंबर अलग से, तो उस पर आप पूछ सकते हैं। अब भी अगर कोई बात रह गई तो बताइए। आप लोग कोई दो सजातीय पद बताइए, जल्दी बताइए, कोई दो सजातीय पद बताइए। मिट ही जाता बस यही है। पांडे जी ठीक है, परेशान मत रहिए, अच्छी बात है, आपका नाम बहुत अच्छा है। चलिए, कृष्णा कुमार ने सबसे पहले बताया है, और अश्वनी कुमार गलत है बच्चा, आपका गलत है, गलत है भैया बाबू गलत है। आ, मन्नू तिवारी, आ, इन्होंने भी कोशिश किया है, सही है इनका भी, ठीक है। देखिए आप लोग कोशिश कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। जो उनको मैं क्या कहूँ जो कोशिशें नहीं कर रहे हैं, बस सिर्फ उम्मीद बना के रखें सब अच्छा अच्छा होगा। मतलब पेड़ नहीं लगाना, मुंह फैला के बैठे रहो कि आम गिरेगा, आम की जगह कुछ दूसरा गिर जाएगा मुंह में, समझ रहे हो? तो इसलिए पहले पेड़ लगाओ, उम्मीद बाद में करो। तो भाई कोशिश तो करो पहले ना, हम्म, कोशिश तो करो। तो ये हो गया, ठीक है। आप लोग मुझे उम्मीद है कि सजातीय विजातीय समझ गए। इससे ज़्यादा और भी बताएंगे तो काफ़ी लंबा हो जाएगा कहानी। हाँ आइए देखिए इधर साइड में, ये बताइए कि तीन यक्स क्या ये सजातीय पद है? क्या ये सजातीय पद है? भाई ये मीत माही कोई मीत, ये मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, ये सब एक ही आईडी से कमेंट कर रहे हैं कि अलग अलग?
ये सजातीय पद है या नहीं? नहीं। क्या इसमें कोई सजातीय पद है जिसे निकाला जा सकता है? हम्म, इसमें सजातीय पद है जिसे निकाला जा सकता है? आइए देखिए बताते हैं। इधर साइड में लगभग सब हर कोई मुझे लग रहा है कि जान गया, जो नहीं जान गया थोड़ा अभ्यास कराना जरूरी है, इसलिए मैं करवा रहा हूं, तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है। हाँ, आ, यहाँ पर मैंने एक और भी लिख दिया, वाई घात पाँच। हाँ, शिल्पा केसरवानी, इजी स्टडी, हर्षिता, ठीक है, बहुत अच्छे। इसमें सजातीय पद हैं जिनकी घातें समान हैं, जिनके चर समान हैं, वो एक जैसे हैं। मैंने बताया ना अभी दोस्ती और प्यार वाली बात, जो लोग पीछे हो गए सुन ही नहीं पाए। हम्म, आप लोग कॉलेज वाले पार कर चुके हैं तो मालूम होगा आपको। तो इनके देखिए सबसे पहले तो घात समान होना चाहिए, दूसरा सॉरी चर समान होना चाहिए, दूसरा घात समान होनी चाहिए। जैसे मैंने दूसरा एग्जाम्पल बताया था कि आजकल शादी वादी जहाँ होती है, जाति पहला नंबर समान होना चाहिए। भाई सोनकर है तो सोनकर में ही शादी होगी, यादव है तो यादव में ही होगी, हाँ सिंह है तो सिंह में, शुक्ला है तो शुक्ला में, नहीं ये थोड़ा गलत हो गया, शुक्ला है तो शुक्ला में, शायद मिश्रा में भी हो जाता, तिवारी में भी हो जाता है, ये सब एक ही होते हैं कुल मिला के। तो इन लोग का क्या सिस्टम है मुझे नहीं पता किसी के बारे में फिलहाल ज़्यादा, लेकिन हाँ कहने का मतलब ये है कि ये भारतीय सभ्यता और संस्कृति में ऐसा होता है। तो वैसे यहाँ पे क्या है, इनकी जाति समान होना चाहिए। ये सजातीय लिखा है, इसमें जाति शब्द लिखा गया है, सजातीय, सजातीय मतलब समान जाति के, समझ रहे हैं ना, समान जाति के। तो ये और ये समान जाति के हैं, दोनों में क्या है, एक्स एक्स है। तो ये हो गया तीन एक्स का क्यूब और ये हो गया नौ एक्स का क्यूब। आप सोच रहे होंगे भैया यक्स तो इसमें भी है और यक्स तो इसमें भी है, फिर इसको काहे छोड़ दे रहे हैं? हम्म, इसको काहे छोड़ दे रहे हैं? क्योंकि इनकी पावर अलग अलग है। एक चीज और भी आप मालूम होगा, लोग देखते हैं अगर कोई बहुत बड़ा भिखमंगा है तब भी कोई नहीं पूछता है, है ना। तो थोड़ी पावर भी होनी चाहिए। कहते हैं ना लोग वक्त के साथ खैरियत नहीं हैसियत पूछते हैं, इसलिए कामयाब बनिए, कामयाब बनिए, समझ रहे हैं ना। ये क्या सजातीय है, ये दोनों सजातीय हो सकते थे क्योंकि इनकी पावर समान है, मतलब इनके भी दो इनोवा है, इनके भी है, लेकिन इनकी जाति अलग अलग है। अब ये सजातीय नहीं है इस वजह से। समझ में आया ना? आया समझ में कि नहीं?
ठीक है, आगे चलें। कोई दिक्कत इसमें किसी को तो बताइए, फटाफट बताइए, कोई प्रॉब्लम तो बताइए, आगे चलें भाई। तो ये क्या है, सजातीय नहीं है। अब इसमें कोई भी सजातीय पद नहीं बचा है। लगभग मुझे लग रहा है सभी समझ गए होंगे, फिर चेंज करा जाए इस टॉपिक को। अच्छा एक और बताइए, तीन यक्स हर बार लिख रहे हैं, आपकी तेरह हो गया, यक्स का थ्री, नाइन यक्स का पावर फाइव और दो यक्स का पावर दो। क्या इसमें कोई सजातीय पद है? क्या इसमें कोई सजातीय पद है? फटाफट बताइए, ऐसा है कोई या नहीं है? स्पीडली भाई, यहाँ इतना कम स्पीड में बताने से तो लोग वैसे डर रहे हैं। बताइए। ठीक है, कोशिश करते रहिए। इसमें कोई सजातीय पद नहीं है, क्योंकि कुछ ना कुछ अड़चन अटक रही है यहाँ पे, या तो घात बराबर नहीं है और या तो चर बराबर नहीं है। ठीक है, तो सभी समझ गए कि इसमें और कुछ बताना पड़ेगा, सभी समझ गए। हाँ, अब हम चलते हैं इसके जो मुख्य पॉइंट है उस पे चलते हैं। मीट माही भाई, पहले ये बताइए आप हैं कहाँ से, क्योंकि आपकी लैंग्वेज और आपकी बात मुझे कुछ अलग सी लग रही। मीट माही और मीट, यही तो बोलेंगे ना, इंग्लिश मुझे कम आती थोड़ा। तो ये बताइए कि पंद्रह यक्स का घात तीन, इसमें से कौन इसका गुणनखंड या बोले अपवर्तक नहीं है? कौन इसका अपवर्तक नहीं है? पहला तीन वाई यक्स वन, बताइए फिफ्टीन एक्स का क्यूब में मतलब इसका इनमें से कौन अपवर्तक नहीं है? अपवर्तक नहीं है, बताइए।
मतलब विभाजक जिसे बोलते हैं या डिवाइजर। कौन है ऐसा जो इसका डिवाइजर नहीं है? ए भाई बी बता दो, लेकिन बी भी मत बोलो रात के टाइम में, डर जाएंगे कुछ लोग। देखो आप लोग ना कुछ गड़बड़ कर जाते हो। अब बी ऑप्शन बचा है तो कोई बी बी बोल रहा है, कोई तीन बार बी बोल रहा है, कोई चार बार बोल रहा है, एक ही बार बोलिए। ठीक है, तो ये वाई, क्योंकि इसके जब हम गुणनखंड करेंगे या फैक्टर करेंगे तो ये तीन गुणा पाँच गुणा एक्स का क्यूब इतना हो सकता है, या फिर x into x into x भी हो सकता है, लेकिन इसमें कहीं भी वाई नहीं आएगा। हम्म, वाई आएगा नहीं आएगा ना। अच्छा, अगर ऑप्शन में थोड़ा सा हम बदलाव कर दें तो कौन सा सही होगा जरा समझना। अगर ऑप्शन मैंने ऐसे कर दिया, हम्म, यहाँ पे ऐसे कर दिया, यहाँ पे मान लेते हैं कि मैंने ऐसे कर दिया, ये बताइए अब इसमें से इसमें से कौन इसका अपवर्तक नहीं है? फिफ्टीन एक्स क्यूब का अपवर्तक नहीं है, इनमें से कौन बताइए। बहुत ज़्यादा टाइम अब इसमें नहीं बिताना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है कि इतना ज़्यादा पढ़ा दे रहे हैं ज़्यादा हो जाएगा। साइड में कुछ चीज़ें दे देते हैं, इसको आप लोग कर लीजिएगा, इनको आप लोग हल कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए एक कट एक अलग क्वेश्चन भी दिए, अब ये मत पूछिएगा कि सब कैसे होगा, थोड़ा सा अपने भी लगाइएगा। तो ठीक है, फिर आज की क्लास यहीं पे बंद करते हैं। किसी को कुछ कहना है तो बताइएगा कमेंट करके, नीचे नंबर चल रहा है। हाँ, जिनको डेली क्लास करना है, ये क्लास याद रहे केवल सप्ताह में तीन दिन होती है यूट्यूब पे, मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे। सिर्फ तीन दिन यूट्यूब पे फ्री क्लास होती है, बाकी यूट्यूब पे क्लासें आपको नहीं मिलेंगी। अगले तीन दिन रिवीजन होता है इसी टाइम पे, आप चाहें तो रिवीजन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि सातों दिन आपको पढ़ना है तो आप PVR study app download करिए और एप्लीकेशन में जा करके पूरा कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें आपको पूरा फुल कोर्स मिल जाएगा।
ठीक है, अगर आप पूरा फुल कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो जो नीचे नंबर चल रहे हैं उस पर ज्वाइन प्रीमियम लिख करके मैसेज करें, आपको पूरा कोर्स मिलेगा। लेकिन याद रहे कि इस पर शुल्क पेमेंट करना पड़ेगा। ज्वाइन पेड लिख करके भेज सकते हैं, लेकिन ये फ्री नहीं है। तो अगर आप ढंग से पढ़ना चाहते हैं कम समय में अच्छे से, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत कम चार्ज है, बहुत ज़्यादा नहीं है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत thank you आप सभी को। उम्मीद है कि आप लोग समझे होंगे और क्लास को शेयर करके जाएंगे। ठीक है, क्लास को आप लोग शेयर करके जाइएगा, और शेयर करेंगे तो अच्छी बात है, नहीं शेयर करेंगे तो आप लोग का ब्रेकअप हो जाएगा, फिर हम नहीं जानते।